एक अच्छे और मजबूत रिश्ते के लिए मैं रिकमेंड करती हूँ तीन चीज़ें, लव, अफेक्शन और अंडरस्टैंडिंग। अगर ये तीनों चीज़ें हैं तो एक रिश्ता बहुत मजबूत रहता है। लेकिन फिर भी कुछ कारणों के चलते एक शादीशुदा ज़िंदगी में इनसिक्योरिटीज़ पैदा हो सकती हैं। कि क्या कारण हो सकते हैं या फिर कैसे हम पता लगाएं कि इनसिक्योरिटीज़ को कैसे दूर किया जा सकता है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे अपनी एक्सपर्ट Doctor Ashima Shrivastva के साथ। Doctor Ashima, welcome to the show. अब जैसे कि मैंने दर्शकों से कहा कि एक मजबूत रिश्ते के लिए प्यार का होना, केयर यानी अफेक्शन का होना और साथ-साथ अंडरस्टैंडिंग का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन फिर भी कई बार कुछ कारणों, कुछ वजहों के चलते इनसिक्योरिटीज जन्म लेने लेने लगती हैं। सबसे पहले जानना चाहूंगी क्या हो सकती है वो वजह?
Basic understanding.
Hmm.
Uh, basic understanding between a couple is a very important factor which you know unites you, keep you united together.
Right. Hmm.
अगर आप दोनों के अंदर एक प्रति की एक दूसरे के प्रति बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि सामने वाले को मेरी क्या चीज़ अच्छी लगती है, क्या चीज़ बुरी लगती है, सामने वाले की मेरे से क्या एक्सपेक्टेशन है, अपने आप से क्या एक्सपेक्टेशन है, उस चीज़ की अगर अंडरस्टैंडिंग पार्टनर्स के अंदर नहीं होगी तो उससे मैरिटल इनसिक्योरिटीज़ धीरे धीरे मैरिड लाइफ में बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
uh, उसके अलावा बेसिक अंडरस्टैंडिंग के अलावा emotional bonding which is one of the strongest you know aspect of any re- successful relationship.
hmm.
Emotional bonding is a very strong factor which keeps you united.
Hmm.
आपकी इमोशनल स्ट्रेंथ एक दूसरे के प्रति Positive स्ट्रेंथ कितनी है, आप इमोशनली कितने जुड़े हुए हो, that you can think about your life without your partner, that comes from emotional aspect only.
हम्म। Right.
अगर आप इमोशनली एक दूसरे से अटैच्ड हो तो आप बहुत सी चीज़ों में हैप्पीली कॉम्प्रोमाइज़ कर लोगे।
हम्म।
अगर आपकी इमोशनल बॉन्डिंग शुरू से, शुरुआत से अच्छी नहीं है तो कॉम्प्रोमाइज़ करना भी मुश्किल होएगा।
हम्म।
अगर मेरी इमोशनल बॉन्डिंग हस्बैंड के प्रति ज़्यादा अच्छी है एंड स्ट्रॉन्ग है तो बहुत सी चीज़ें मैं इग्नोर कर जाऊंगी।
हम्म। राइट।
एंड अगर मेरी इमोशनल बॉन्डिंग वीक है तो बहुत सी चीज़ें मुझे आ, सामने हमेशा दिखेंगी।
हम्म, राइट। अगर हम मटीरियलिस्टिक चीज़ों की बात करें तो अगर इमोशनल बॉन्डिंग होती है तो मटीरियलिस्टिक खुशियां मैटर नहीं करती, लेकिन अगर नहीं होती तो मटीरियलिस्टिक चीज़ें बहुत मैटर करती हैं।
हाँ जी।
हम्म, तो इसके अलावा आप क्या कहेंगे इमोशनल बॉन्डिंग के लिए?
इमोशनल बॉन्डिंग के लिए मैं ये बोलना चाहूँगी कि इमोशनल बॉन्डिंग अंडरस्टैंडिंग से भी आती है एंड कम्युनिकेशन से भी आती है।
राइट। हम्म।
हस्बैंड वाइफ के अंदर कम्युनिकेशन पैटर्न बहुत कंस्ट्रक्टिवली प्रेजेंट होना चाहिए एंड आपको अपनी एक दूसरे की एक्सपेक्टेशंस को एक दूसरे से कम्युनिकेट करना चाहिए।
हम्म।
बहुत से ऐसे कपल्स होते हैं जिसमें कम्युनिकेशन नहीं होता है।
हम्म।
पार्टनर एक्सपेक्ट करेगा जस्ट थ्रू वर्बल जेस्चर्स और जस्ट मैनरिज्म्स, उससे सामने वाले को कई बार वो चीज़ नहीं समझ आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर आपकी एक छोटी सी भी एक्सपेक्टेशन है, बहुत छोटी सी भी एक्सपेक्टेशन है, वो बहुत बड़ी लड़ाई में भी बदल सकती है unless until you don't communicate.
हम्म। हम्म।
सामने वाले को कम्युनिकेट करना कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो अपने पार्टनर से, वो चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कम्युनिकेशन गैप से रिश्ते में दूरियाँ आनी शुरू हो जाएंगी, मिस मिसकम्युनिकेशन होना शुरू हो जाएगा, मिस इंटरप्रिटेशन होना शुरू हो जाएगा हर पर्टिकुलर एस्पेक्ट ऑफ बिहेवियर का।
हम्म। अ, अगर हम शक की बात करें या डाउट की बात करें, किसी भी साइड से एक पार्टनर की तरफ से अगर शक ज़्यादा है, तो किस तरह से मैरिटल relationship को या शादीशुदा ज़िंदगी में इनसिक्योरिटीज पैदा हो सकती हैं?
शक से तो बहुत कुछ हो सकता है। शक का बहुत एडवर्स इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं।
हम्म।
एंड यूजुअली देखा गया है कि अगर हमारे अंदर अपने स्पाउस के प्रति कॉन्फिडेंस नहीं है और कोई ऐसा इंस्टेंस लाइफ में हुआ है जिसमें ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हुआ है, आ, उससे डेफिनेटली मेरा ट्रस्ट अपने पार्टनर की तरफ शेक होता हुआ नज़र आएगा।
हम्म। जी।
एंड गलती हर जने से हो सकती है, बट हमें गलतियों को सुधारने का ज़रूर मौका देना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमें उस चीज़ को अच्छी तरह से डिस्कस करके इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर किसी से भी गलती होती है, कोई अगर एक्स्ट्रा मैरिटल relationship में इन्वॉल्व हो गया है, तो हाँ, अगर एक्स्ट्रा मैरिटल relationship में इन्वॉल्व हो गया, हम सामने वाले को ब्लेम देते हैं कि वो एक्स्ट्रा मैरिटल relationship में इन्वॉल्व है, बट हम अपने अंदर कमी नहीं देखते हैं।
हम्म। ये एक बहुत बड़ी वजह है शक करने की। राइट। हम्म।
सबसे पहले मुझे ये चीज़ एक्नॉलेज करनी बहुत ज़रूरी है कि मेरे अंदर से अपने हस्बैंड के प्रति क्या चीज़ें नहीं थी जिसकी वजह से husband has approach somebody else in his life to fall in love.
हम्म। hmm. Hmm.
May be possible I am working, my husband is working, we don't have time for each other, we hardly communicate, and most of the time husband का ऑफिस में स्पेंड हो रहा है, तो इमोशनल बॉन्डिंग उसके अपनी कुलीग के साथ एट द वर्क प्लेस ज़्यादा हो गई है, और वो इमोशनल बॉन्डिंग अगर घर में नहीं है वाइफ के साथ, तो चांसेस बहुत ज़्यादा होंगे कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है।
hmm. hmm. हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमें इस चीज़ को एक्नॉलेज करना अपने अंदर की किस वजह से दूरी आई है, वो चीज़ बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
हम सामने वाले को हंड्रेड परसेंट ब्लेम नहीं कर सकते।
राइट, क्योंकि जब तक हम उन रीजंस को नहीं तलाशने की कोशिश करेंगे कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों शक पैदा हो रहा है, उसके चलते मुझे लगता है कि हम इनसिक्योरिटीज को कम नहीं कर पाते।
जी।
लेकिन एक आम इंसान कैसे पता लगा सकता है कि सामने वाला पार्टनर इनसिक्योरिटी का शिकार है?
आ, उसके लिए हम आ, उनके उनके रिएक्शंस, उनकी छोटी सी भी चीज़ के ऊपर फ्रस्ट्रेशन, बहुत एग्रेसिवली रिएक्ट करना,
कुछ एक ऐसे रिएक्शंस होंगे पार्टनर के। हम्म। हम्म।
बात मन में कुछ है बट आपने या एंड uh, आप कुछ नॉर्मल एक टॉपिक के ऊपर कुछ बात पूछ रहे हो, सामने वाले का रिएक्शन बहुत नेगेटिव आ रहा है, बहुत नेगेटिव वाइब्स आपके पास रिफ्लेक्ट होते नज़र आ रही हैं या सो, उससे आपको लगेगा कि हाँ सामने वाले के माइंड में कुछ इनसिक्योरिटीज़ हैं जो उसके बिहेवियर के थ्रू रिफ्लेक्ट होती नज़र आएंगी, वर्बली ऑल्सो बिहेवियरल पैटर्न पे के तौर के ऊपर भी।
ज़ुबां पर कुछ और है। हम्म, डिबेटेबल एटीट्यूड है। हम्म।
तो आपको इस चीज़ को दूर करने के लिए कम्युनिकेट करना और सामने वाले को इस चीज़ का एहसास जताना कि आपके बिहेवियर में कहीं ना कहीं रिफ्लेक्शन आ रहा है कि आप छोटी-छोटी माइनर माइनर चीज़ों पे बहुत बुरी तरह से रिएक्ट करने लग पड़े हो, जो कि पहले चीज़ नहीं थी आपके नेचर में।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ का एहसास दिलवाना बहुत ज़रूरी है एंड अगर आप इस चीज़ का एहसास दिलवाते हो तो आपका डिबेट शुरू हो जाता है एंड उससे कहीं ना कहीं डिस्कशन के दौरान आप पॉजिटिव कंक्लूजन्स पे रीच कर सकते हो।
कहीं ना कहीं अगर डोमिनेंस की बात करें तो डोमिनेंस भी एक वजह हो सकती है इनसिक्योरिटीज पैदा करने की।
डोमिनेंस, Insecurities किस तरह की आप पूछ रहे हैं?
अगर एक पार्टनर डोमिनेंट है आपकी तरफ, कभी-कभी कहते हैं ना कि हस्बैंड ज़्यादा डोमिनेटिंग है या कभी-कभी वाइफ ज़्यादा डोमिनेटिंग होती है, तो क्या ये भी कुछ एक इनसिक्योरिटीज को जन्म देता है रिश्ते में?
डेफिनेटली अगर सामने वाला आपको हमेशा डोमिनेट कर रहा है तो आपकी हाँ इम्पोज कर रहा है आपके ऊपर अपने डिसीजंस।
हम्म। या फोर्सफुली आपसे कोई काम करवाना चाह रहा है। हम्म। हम्म।
आप एक बार मान लोगे, आप टू टाइम्स मान लोगे, बट टेंथ टाइम पे आपका भी एक रिएक्शन निकल कर आएगा।
हम्म। हाँ, यूल ऑलवेज रिफ्यूज।
हाँ, कि every time I have to come to the demands of the partner.
Hmm.
Six seven time या टेंथ नाइन्थ टेंथ इलेवन टाइम आपका रिएक्शन निकलेगा और वो फ्रस्ट्रेशन के तौर पे निकलेगा, एकदम से ब्लास्ट करेगा।
हम्म।
So dominance in a relationship long term positive role नहीं प्ले करेगा।
हम्म।
आप
किस तरह से अ, ये हमारे रिश्तों को अफेक्ट करना शुरू करती है?
डोमिनेंस से हमारा relationship में दरारें पैदा होनी शुरू हो जाएंगी। हम सामने वाले को बिल्कुल शट डाउन करने के लिए बोलते हैं कि आपके ओपिनियन की तो कोई वेटेज नहीं है, जो मैंने कह दिया दैट इज़ फाइनल.
हम्म। हम्म। हम्म।
सामने वाले को सेल्फ एस्टीम उसका गिरता हुआ आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा, उसका कॉन्फिडेंस शेक होना शुरू हो जाएगा एंड हो सकता है कि लॉन्ग टर्म अगर ये चीज़ relationship में चलती जाए तो स्ट्रेस रिएक्शंस भी हो सकते हैं।
हम्म। हम्म।
आपके पार्टनर्स किसी भी साइकियाट्रिक इलनेस के भी शिकार हो सकते हैं, लाइक डिप्रेशन में चला जाएगा पेशेंट, ओके, पेशेंट के तौर पे वो डिप्रेस, डिप्रेसिव इलनेस का भी शिकार हो सकता है कि अंदर ही दबे रहना, आप कुछ एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, आपको हमेशा दबाया जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दबने से आपकी पर्सनैलिटी भी तो अफेक्ट होएगी एंड आप वर्बली कुछ एक्सप्रेस नहीं कर रहे हो, आपका इमोशनल वेंटिलेशन नहीं हो रहा है, आप हमेशा ही अपने पार्टनर की डिमांड्स को आपको मारना आपके लिए एक ज़बरदस्ती बन गई है।
हम्म। राइट, अगर फीमेल्स की बात करें तो कई बार फॉर द टाइम बीइंग बहुत ज़्यादा over इमोशनल हो जाती हैं, तो over इमोशनल होना, हद से ज़्यादा इमोशंस अपने अंदर रखना किस तरह से इनसिक्योरिटीज पैदा करता है, इसके बारे में हम बातचीत करेंगे Doctor आशिमा के साथ। तब तक आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए कॉल फॉर केयर।
हम देखते हैं कि फीमेल्स यानी कि औरतें अपनी फैमिली को लेकर, खास करके अपने पार्टनर को लेकर कई बार over पॉजेसिव होती हैं, हद से ज़्यादा प्यार दिखाने की भी कोशिश करती हैं और मन में भी उनके होता है, लेकिन कई बार ये over इमोशनल होना, एक हद से ज़्यादा इमोशंस अपने अंदर रखना इनसिक्योरिटीज़ को पैदा करता है। कैसे, आइए जानते हैं अपने एक्सपर्ट से। तो कैसे ज़्यादा इमोशनल होना आपके रिश्तों को तोड़ सकता है या फिर आपकी ज़िंदगी में इनसिक्योरिटीज़ पैदा कर सकता है?
सबसे पहले over emotional, over involvement in a relationship से नेगेटिव इफेक्ट जो आता है कि आप सामने वाले को स्पेस नहीं दे रहे।
राइट।
आपका हस्बैंड कहीं पे भी जा रहा है या आपकी वाइफ कहीं पे भी जा रही है, आप time and again every ten minutes के बाद फ़ोन कॉल कर रहे हो कि आप अभी कहाँ पर हो, आप अभी क्या कर रहे हो, मुझे एक एक चीज़ की इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, you have reach safe, हाँ, you are involve in a work, what time you are leaving for your office, what time you are coming back home.
हम्म। हम्म। Hmm.
Every time now and then if your you know daily routine is occupied in this thought pattern, you are trying to suffocate the other person, you are not going, giving them a space.
hmm. hmm.
तो उनके भी माइंडसेट पे कहीं ना कहीं एक बर्डन रहता है, बैक ऑफ द माइंड पे काम कर रहे हैं बट बैक ऑफ द माइंड पे एक ये चीज़ का डर है कि हाँ मुझे फ़ोन करना है, मुझे अपनी वाइफ या मुझे इन्फॉर्म करना है, मुझे अपनी वाइफ को रिपोर्ट करना है कि I have reach safe, I am busy, I am occupied, and बार बार आपकी वाइफ आपको कॉल कर रही है, उससे आप अपने जॉब प्रोफाइल में, अपने वर्क प्रोफाइल में भी डिस्टर्ब होगे, उससे आपके relationship के अंदर स्ट्रेन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं।
हम्म। हम्म, या मुझे किसी को इन्फॉर्म करना है। hmm. हम्म। हम्म। हम्म।
आपको अपने एक दूसरे के पार्टनर को स्पेस देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म।
अगर आप over इन्वॉल्व हो गए अपनी relationship के अंदर, उससे आप दूसरे पार्टनर को सफोकेट कर रहे हो।
हम्म।
आपको स्पेस देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड ज़रूरत से ज़्यादा डिपेंड होना अपने पार्टनर के ऊपर, वो भी एक नेगेटिव रोल प्ले करता है। Over dependence on your spouse definitely in the long run will affect your relationship.
या
You need to learn to become self dependent also.
Hmm.
You need to acquire an ability of taking your own decisions also. Not that कि every time छोटे-छोटे Decision के लिए भी आप अपने हस्बैंड पे डिपेंडेंट हो रहे हो या अपनी वाइफ के लिए डिपेंडेंट हो रहे हो।
या
After all, you are a mature human being. You need to understand that you should have an ability to take your own decisions, and that confidence should be there that your decisions are right or wrong.
hmm. Exactly exactly. जिस तरह से ज़िंदगी में हर किसी को जीने का अपना अलग तरीका होता है या फिर हर कोई चाहता है कि थोड़ी बहुत आज़ादी उसे ज़रूर मिले, ऐसा ही मैं रिलेट करूंगी पार्टनर्स के केस में भी कि ज़रूरी है प्यार देना या प्यार करना, लेकिन हाँ इतना ज़्यादा भी पॉजेसिव ना हो जाए कि आपके पार्टनर को बिल्कुल स्पेस ना मिले और इससे आपके रिश्ते में इनसिक्योरिटीज़ पैदा हो, क्योंकि हम तो ये बिल्कुल चाहते ही नहीं कि पार्टनर्स का जो relationship है, खट्टा मीठा जो होता है वो बहुत ही प्यारा रहना चाहिए, हम ये चाहते हैं और हम ये नहीं चाहते कि उसमें कोई भी इनसिक्योरिटी हो। लेकिन अगर इनसिक्योरिटीज़ पैदा होती हैं तो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स इसके आप, आपकी जिंदगी पर क्या हो सकते हैं?
लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स तो बहुत ज़्यादा हो सकते हैं कि आपने एक सपोज जैसे फॉर एग्जांपल मैंने पहले बताया कि कम्युनिकेशन गैप है, ओके, कम्युनिकेशन गैप की वजह से आपकी relationship में इनसिक्योरिटीज़ पैदा हो चुकी हैं।
हम्म। हम्म। राइट।
आपको लॉन्ग टर्म अपना रिश्ता टूटता हुआ नज़र आने लग पड़ता है।
हम्म।
कम्युनिकेशन गैप से ये हो जाता है कि आप सामने वाले को कभी भी कम्युनिकेशन गैप आने के पीछे भी रीज़न है कि हमारे अंदर कम्युनिकेशन गैप इसलिए आया, या तो हम अपने वर्किंग relationship में बहुत वर्क में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व थे कि फैमिली के लिए टाइम नहीं था, या फिर सामने वाले को मैं जब भी कुछ बोलती हूँ तो बहुत बुरे रिएक्शंस मिलते हैं, नेगेटिव रिएक्शंस मिलते हैं out of dominance from my partner.
हम्म। हम्म।
उससे क्या होता है कि over a period of time communication gap बनना चला आता है।
या कई बार अहम की वजह से भी कम्युनिकेशन गैप हो सकता है, जैसा मैं सोचती हूँ।
बिल्कुल, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, अहम की वजह से भी कम्युनिकेशन गैप 100% पॉसिबल है।
हम्म।
हमें अपनी ईगो को, अपने ईगो हैसल्स को दूर रखना पड़ेगा।
हम्म।
हमें एक दूसरे की जगह का एहसास जताना बहुत ज़रूरी है कि आपकी मेरी लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस है एंड मेरी अपनी लाइफ में क्या इम्पोर्टेंस है।
या। हम्म। हम्म।
ये नहीं कि आप मेरे लिए लाइफ में इतने इंपॉर्टेंट हो कि मैं अपनी आइडेंटिटी, अपनी आइडेंटिटी खो दूँ।
सेल्फ रिस्पेक्ट को भूल जाऊं। हम्म।
That doesn't mean of a relationship that if you are married that means कि आप अपनी सेल्फ आइडेंटिटी खो दो।
hmm.
No, your, you are yourself an independent being and your spouse, spouse sorry, is independent being in itself.
hmm. Hmm.
But when you are in a marital relationship, you both are together to carry forward your relationship ahead in a very positive way.
या राइट, एक दूसरे की ज़रूरतों को समझना इंपॉर्टेंट है, नीड्स को जानना इंपॉर्टेंट है, लेकिन साइड बाय साइड एक एडजस्टिंग एटीट्यूड मुझे लगता है ज़िंदगी में अपनाना चाहिए ताकि अपने रिश्ते को आप और बेहतर कर सकें। क्योंकि जैसे कि हमने लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस की बात करी कि इन द लॉन्ग रन आपको कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटीज़ की वजह से रिश्तों में अपना रिश्ता टूटता हुआ नजर आता है, लेकिन तब आप एक्चुअली कुछ नहीं कर पाते। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि ऐसी सिचुएशन हो ही ना, इसके लिए हम क्या करें। कई बार हम औरतों के केस में देखते हैं, फीमेल्स के केस में, कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल, अ, सिचुएशन में आ जाती हैं, बहुत जल्दी पैनिक हो जाती हैं किसी भी बात को लेकर। ये कितना इंपॉर्टेंट है इनसिक्योरिटीज पैदा करने में?
पैनिक इंसान तब होएगा जब आपके पास प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपके वीक होएंगे।
जी।
जैसे मैंने पहले बताया कि आप अपने स्पाउस के ऊपर इतने ज़्यादा डिपेंडेंट हो कि कोई Decision आया और आप अपने स्पाउस के ऊपर इतने डिपेंडेंट थे कि आपने Decision की वेट की, but for some reason your spouse was not available.
हम्म। हम्म। आपने खुद कोई स्टेप नहीं लिया।
हाँ, आपने खुद स्टेप ले लिया which turned out to be very negative.
हम्म। Hmm.
So उस सिचुएशन में आपके साथ पैनिक डेफिनेटली होगा एंड आपको अपने अंदर एक एबिलिटी शुरुआत से ही बना के रखनी चाहिए कि आप लाइफ में इतने ज़्यादा 100% अपने पार्टनर के ऊपर डिपेंडेंट ना हो कि आपको लाइफ के किसी भी मोड़ पे, किसी भी तौर पे प्रॉब्लम फेस करनी पड़े।
हम्म। हम्म। हम्म।
And अगर Decision आपने गलत ले लिया, पैनिक वाली सिचुएशन आएगी आएगी, उससे क्या आएगा, आप इमोशनली डिस्टर्ब होगे, इमोशनल ब्रेकडाउन भी हो सकता है, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है, आपके हस्बैंड को या आपकी वाइफ को आपके प्रति नेगेटिव रिएक्शन भी मिल सकते हैं कि once time, just once you have taken a decision which was a blunder on your part, तो उससे आपके relationship में कहीं ना कहीं इफेक्ट आ सकता है।
hmm. हम्म। हम्म।
आपको बैलेंस बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपनी relationship में कि आप कितने ज़्यादा डिपेंडेंट हो अपने स्पाउस के ऊपर और कितने ज़्यादा अपने ऊपर डिपेंडेंट होना चाहिए आपको।
हम्म। हम्म, जिस तरह से हम सब देखते हैं कि आजकल काफ़ी बिजी लाइफस्टाइल है, बिजी लाइफ्स हो गई हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों ही वर्किंग है और न्यूक्लियर फैमिली सेटअप्स हो गए हैं जहाँ पर हस्बैंड वाइफ अकेले रहते हैं सिर्फ अपने बच्चों के साथ। लेकिन अ, आपके हिसाब से कितनी हद तक रिस्पॉन्सिबल है ये न्यूक्लियर सेटअप्स या फिर इतना बिजी होना ज़िंदगी में इनसिक्योरिटीज़ को जन्म देने के लिए?
आ, हमने ये भी देखा होगा कि पुराने टाइम में जब हम छोटे थे उस टाइम पे न्यूक्लियर फैमिली सेटअप ज़्यादा प्रिवेलेंट नहीं थे हमारी सोसाइटीज़ में, जॉइंट फैमिली सेटअप्स ज़्यादा प्रिवेलेंट थे and rate of success of relationship in those families in joint family setup was more.
हम्म। नहीं हुआ। Hmm.
But nowadays demands of the society are like कि both husband wife need to be working, okay, and किसी को भी किसी के साथ बाउंडेशन में रहना नहीं पसंद है।
hmm. पसंद नहीं है।
एंड हमारे इंडियन कल्चर में एक्सपेक्टेशंस सामने वाले से ज़रूरत से ज़्यादा होती हैं।
राइट।
हम ये भूल जाते हैं कि हमारा रोल फैमिली की तरफ क्या है।
राइट। तो Doctor आशिमा, हम एक्सपेक्टेशंस के बारे में बात करेंगे कि किस तरह से एक्सपेक्टेशन से इनसिक्योरिटीज रिश्ते में पैदा हो सकती हैं, वो भी शादीशुदा ज़िंदगी में, इसके बारे में। लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद तो आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए प्रज्ञा, जो आपको मिलाए बेहतर आपसे। एक इंसान को हर्ट तब होता है, उसे दुख तब होता है जब कोई सामने वाला पर्सन आपकी एक्सपेक्टेशंस पे खरा ना उतर पाए। लेकिन हमें यह भी सोचना चाहिए कि वो एक्सपेक्टेशंस रियलिस्टिक है या नहीं। तो एक्सपेक्टेशंस का अनरियलिस्टिक होना किस तरह से एक शादीशुदा ज़िंदगी में स्पेशली पार्टनर्स के relationship में इनसिक्योरिटीज़ को पैदा करता है, आइए जानते हैं अपने एक्सपर्ट से। तो अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस के बारे में हम ब्रेक में जाने से पहले बात कर रहे थे कि कैसे दो पार्टनर्स के बीच में ये इनसिक्योरिटीज़ पैदा करता है।
अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस लंबे तौर पर सक्सेसफुल relationship में नहीं कन्वर्ट कर सकता।
राइट।
uh, हमें ये चीज़ जाननी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अपने माइंड में रखनी बहुत ज़रूरी है कि everybody is not a perfect human being, nobody is perfect.
hmm. Hmm.
हर जने में Positive एंड नेगेटिव पॉइंट्स होते हैं।
हम्म।
बट अगर हम एक फैमिली स्ट्रक्चर की बात करें, हमें फैमिली स्ट्रक्चर में रहते हुए ये चीज़ का एहसास अपने अंदर रखना बहुत ज़रूरी है कि हम अपने परिवार के और सदस्यों के साथ रह रहे हैं।
हम्म। हम्म।
I am not the only one person living in that home.
तो मुझे दूसरों के अकॉर्डिंग भी थोड़ा सा अपने आप को चेंज करना पड़ेगा, ना कि कि जो मैं सोचती हूँ कि ठीक है that is hundred percent final.
बिल्कुल। या एग्जैक्टली, हम कहते हैं ना कि changes are always good in life, तो अपने अंदर भी थोड़े बहुत बदलाव हमें लाने चाहिए अकॉर्डिंग टू द पर्सन जैसा कि लोग चाहते हैं, लेकिन इतना भी नहीं कि अपनी सेल्फ एस्टीम लो हो जाए, अपना कॉन्फिडेंस गिर जाए, राइट?
No. या हमें कहीं ना कहीं बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है कि हमारा सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एक्सट्रीम के ऊपर ज़्यादा हाँ कोई आंच ना आए, बट कहीं ना कहीं हमें एक एडजस्टमेंट, जो एक मैरिड लाइफ में एडजस्टमेंट होनी चाहिए, उस चीज़ को भी अपने माइंड में रखना बहुत ज़रूरी है कि marriage is not hundred percent you know dominance और hundred percent living in a relationship, in a family according to you.
हम्म। कोई आँच ना आए। Hmm.
You have to learn to make certain compromises.
Hmm.
बहुत बार ऐसा होता है कि सिचुएशन में और लोगों की बातें मुझे नहीं अच्छी लगती हैं, बट मुझे ये देखना है कि वो मेरे लिए कितनी बार Positive रहे हैं, तो उनके अकॉर्डिंग उनकी हैप्पीनेस के लिए भी मेरे अंदर एक विलिंगनेस होनी ज़रूरी है अपने आप को चेंज करने के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मेरी थोड़ी से बदलाव से सामने वाला अगर खुश हो रहा है, उसमें कोई बुराई नहीं है।
या राइट, क्योंकि थोड़ा सा बदलाव तो ज़िंदगी के हर फील्ड में इंपॉर्टेंट है। अगर हम चाहते हैं कि एक बेहतर ज़िंदगी हम जी पाएँ या खुद को और बेटर तरीके से प्रेजेंट कर पाएँ सामने वालों के सामने, तो मुझे लगता है कि थोड़े बहुत अगर चेंजेस लाने भी पड़ रहे हैं अपने नेचर में या खुद को मोल्ड अप भी करना पड़ रहा है, थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ रहा है, तो उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कोई इशू नहीं होना चाहिए। अब अगर इनसिक्योरिटीज़ की बात करें, हमने कारण तो जाने Doctor आशिमा, लेकिन यहाँ पर यह जानना भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि कैसे इनसिक्योरिटीज़ को दूर किया जाए या फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिनका हम ध्यान रख सकते हैं जिससे इनसिक्योरिटीज एक रिश्ते में पैदा ही ना हो। तो what do you say about it?
Like in the beginning मैंने जैसे मेंशन किया था, इनसिक्योरिटीज़ ना एक रिश्ते में पैदा हो, हमें सबसे पहला एस्पेक्ट जो है अंडरस्टैंडिंग, बेसिक अंडरस्टैंडिंग, हमें ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग रखनी बहुत ज़रूरी है।
जी। हम्म।
What is the rationale behind family, family का आपकी लाइफ में क्या मीनिंग है, आप फैमिली को किस तरह से डिफाइन करते हो।
hmm. हम्म। जी।
अगर आपके अंदर ये अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी तरह से क्लियरली फॉर्म्ड है कि फैमिली आपकी लाइफ में किस तरह से रोल प्ले करती है एंड आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है, आप ऑटोमेटिकली अपने आप को एकस्टम कर लोगे उन चेंजेस के लिए जो रिक्वायर्ड होती हैं एक सक्सेसफुल फैमिली बनाने के लिए।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
अगर आपके अंदर बेसिक अंडरस्टैंडिंग अपने पार्टनर के प्रति है कि आपको अपने पार्टनर के साथ अपनी मैरिड लाइफ के अंदर किस तरह से सक्सेसफुल अपनी मैरिड लाइफ को बनाना है, तो आपको वो अंडरस्टैंडिंग रखनी भी बहुत ज़रूरी है कि marriage is and definitely an adjustment.
हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि मैरिज में एडजस्टमेंट्स नहीं होती हैं, हमें एक दूसरे के प्रति चेंज करना ज़रूरी है।
हम्म। हम्म।
हम एक एक दूसरे के हिसाब से हमें अपने अंदर परिवर्तन लाना ज़रूरी होएगा ताकि हम दोनों खुश रहें।
बिल्कुल। हम्म।
वो अंडरस्टैंडिंग हमारे अंदर होनी बहुत ज़रूरी है। Third thing is ego hassles.
Hmm.
As I mention before, अगर हम ईगो रखेंगे उससे हमारी relationship हमेशा स्ट्रेंड होएंगी। कहीं ना कहीं पर्सनल relationship में हमें ईगोस को इतना वेटेज नहीं देना चाहिए बिकॉज़ उससे नेगेटिव अफेक्ट्स ही होंगे।
हम्म। हम्म।
तीसरी फोर्थ चीज़ चीज़ जो है डोमिनेंस।
जी।
अगर हम ये सोचें कि I am male, I am a female और I am the head of the family, मेरी ही बात चलेगी, it's not like that, Not that के
hmm. सामने वाले के ओपिनियंस को समझना भी बहुत इम्पोर्टेंट है।
रिस्पेक्ट देना बहुत ज़रूरी है, समझना एंड रिस्पेक्ट देना और सामने वाले के ओपिनियन के अकॉर्डिंग अपने आप को मॉडिफाई करना।
हम्म। हम्म। हम्म।
हर टाइम आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं कि सामने वाला जो कह रहा है बिल्कुल गलत है, जो मैं बोल रही हूँ that is absolutely fine. No, that is not possible.
hmm.
You have to learn to change according to the willingness and the wish of the other person also. You need to respect to the opinions and decisions also of your partner.
right. या खुद को कभी-कभी चेंज करना आना चाहिए अकॉर्डिंग टू सिचुएशंस, जिस तरह का माहौल हो वैसे खुद को डालिए, मुझे लगता है तो इनसिक्योरिटीज़ कम से कम पैदा होंगी या फिर मैं कहूँगी कि होंगी ही नहीं। Doctor आशिमा, आप यहाँ पर आई, इसके लिए आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। Thank you so much.
Thank you. Welcome.